प्यारे बच्चों को मेरा नमस्कार। आशा है आप कुशल मंगल होंगे। बच्चों, आपको एटग्रेड abhyash pustika इसी सत्र मिली है, इसलिए इस पे कार्य करने में आपको थोड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। तो आइए आज हम कठिनाई के स्तर को दूर करते हैं और शुरू करते हैं आज का एटग्रेड abhyash कक्षा_8वी विषय विज्ञान के अंतर्गत। आज हम एक नए पाठ को लेकर आए। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। जिस प्रश्नों के उत्तर आपको अपनी एटग्रेड abhyash pustika में ऐड करना है तो आप वीडियो को रोककर या पुश करके प्रश्नों के उत्तर को नोट कर लीजिए। आइए शुरू करते हैं आज का अभ्यास। एटग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका कक्षा_8वी विषय विज्ञान दिया गया है। <clears throat> आज हम पाठ 6 दहन एवं ज्वाला पे कार्य करेंगे, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। अति लघुत्तरीय प्रश्न दिया गया है, दहन किसे कहते हैं? पहला प्रश्न, दहन किसे कहते हैं? नीचे दिए गए पदार्थों में से दाह एवं अदाह पदार्थों का की पहचान कर लिखिए। यहाँ लिखा है लकड़ी, कागज, लोहे की कील, पत्थर का टुकड़ा, मिट्टी का तेल, कांच और काष्ठ कोयला। उत्तर पढ़ते हैं, किसी कार्य किसी किसी जलने वाले पदार्थ के वायु या ऑक्सीकारक द्वारा जल जाने की क्रिया को दहन या जलना कहते हैं। दाह पदार्थ लकड़ी, कागज, मिट्टी का तेल, काष्ठ कोयला। अदाह पदार्थ कोयले की, की लोहे की कीलें, पत्थर का टुकड़ा और कांच है। इस प्रकार हमने पहले प्रश्न का उत्तर फिलअप किया है। वीडियो को रोककर आप प्रश्नों के उत्तर को ऐड कर लीजिए। प्रश्न नंबर दूसरा दूसरा है, उष्मीय मान किसे कहते हैं? ईंधन के उष्मीय मान को किस मात्रक द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? तो उत्तर है, ईंधन की इकाई मात्रा अथवा आयतन के पूर्ण दहन के पश्चात मुक्त हुई संपूर्ण ऊर्जा की मात्रा को उस पदार्थ का उष्मीय मान कहते हैं। इसका मात्रक किलो जूल प्रति ग्राम होता है। तो यहाँ पे हमने उष्मीय मान को समझा है। उम्मीद है आप इस प्रश्न के उत्तर से और संतुष्ट होंगे। प्रश्न नंबर तीसरा है, क्या कारण है कि कागज का टुकड़ा सरलता से आग पकड़ लेता है जबकि लकड़ी का टुकड़ा सरलता से आग नहीं पकड़ता? उत्तर देखते हैं, कागज का टुकड़ा तीव्र ज्वलनशील पदार्थ है, इसलिए यह जल्दी आग पकड़ लेता है, जबकि लकड़ी का टुकड़ा ठोस ज्वलनशील पदार्थ है, इसलिए यह देरी से आग पकड़ता है। पेज नंबर 24 कंप्लीट होता है। आते हैं पेज नंबर 25 पे। मोटर वाहनों में ईंधन के रूप में डीजल और पेट्रोल के स्थान पर सीएनजी का उपयोग करना उपयुक्त क्यों है? तो उत्तर देखते हैं, क्योंकि अगर आप पेट्रोल और डीजल से चलने वाली कारों की को चलाते हैं तो इससे काफ़ी प्रदूषण होता है। वहीं इसकी जगह पर सीएनजी का उपयोग या इस्तेमाल किया जाता है तो इससे प्रदूषण भी कम होता है।
बिल्कुल सही बात है, इसलिए हमें सीएनजी का उपयोग करना चाहिए। उत्तर लघु उत्तर लघु उत्तरी प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न इसके अंतर्गत पांचवा देखते हैं, आदर्श ईंधन के लक्षण लिखिए। तो उत्तर हो जाएगा आदर्श ईंधन के लक्षण, यह पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होना चाहिए। दूसरा है <clears throat> इसकी कीमत कम होनी चाहिए। तीसरा है यह साफ ईंधन होना चाहिए और इससे कोई विषैली गैसों का उत्सर्जन नहीं होना चाहिए और दहन के पश्चात कोई राख नहीं बननी चाहिए। पांचवा है इससे अधिक ऊर्जा प्राप्त होनी चाहिए। तो ये है आदर्श ईंधन के लक्षण। पेज नंबर 25 कंप्लीट होता है। आशा है आपको सभी प्रश्नों के उत्तर समझ आ रहे होंगे। अब हम आते हैं छठवें नंबर के प्रश्न पर। अम्ल वर्षा होने का क्या कारण है लिखिए। उत्तर है अम्ल वर्षा प्रमुख कारण वायुमंडल में मानवीय क्रियाकलापों के कारण सल्फर डाइऑक्साइड व नाइट्रोजन ऑक्साइड के अत्यधिक उत्सर्जन के द्वारा बनती है। यही गैस वायुमंडल में पहुंचकर जल से रासायनिक क्रिया करके सल्फेट तथा सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण करती है। जब यह अम्ल वर्षा के साथ धरातल पर पहुंचता है तो इसे अम्लीय वर्षा कहते हैं। प्रश्न नंबर सातवां है, विद्युत उपकरण एवं पेट्रोल से लगी आग पर किस प्रकार का नियंत्रण किया जा सकता है? उत्तर आएगा, विद्युत उपकरण या पेट्रोल से लगी आग पर नियंत्रण करने के लिए अग्निशामक दल की सहायता लेनी बहुत ही आवश्यक है। हमें बिना सोचे समझे इस प्रकार के कार्यों में दुर्घटना होने का बहुत भय बना रहता है, तो हमें अग्निशामक जो अग्नि पर नियंत्रण करने वाले दल रहते हैं उनकी मदद से ही आग बुझाना चाहिए। प्रश्न नंबर आठवां है, ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग करना हानिकारक क्यों होता है, कारण लिखिए। उत्तर है, ईंधन के ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे धरातल पर वृक्षों की कमी होती है, जिससे हमें ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाती है, इसलिए हमें लकड़ी का उपयोग ईंधन के रूप में नहीं करना चाहिए। पेज नंबर 26 कंप्लीट होता है। अब हम आते हैं दीर्घ नम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर नौवां है, मोमबत्ती की ज्वाला का नामांकित चित्र बनाकर इससे इसके विभिन्न क्षेत्रों को समझाइए। तो यहाँ पे मोमबत्ती का चित्र बनाया गया है। जैसे हम पढ़ते हैं, पूर्ण दहन का बाहर क्षेत्र नीला, आंशिक दहन मध्यम पीला भाग, बिना जली मोमबत्ती का सबसे आंतरिक क्षेत्र काला होता है। मोमबत्ती दिखाई दे रही है, सबसे कम गर्म क्षेत्र, फिर सबसे गर्म भाग और यहाँ बीच में है कम गर्म भाग। इस प्रकार हमने एक मोमबत्ती के चित्र का नामांकित चित्र बनाया है और इसको डिवाइडेशन के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है।
प्रश्न नंबर दसवां देखते हैं। दहन के लिए वायु आवश्यक होती है, इसे प्रदर्शित करने वाले किसी क्रियाकलाप का वर्णन कीजिए। इस क्रियाकलाप को करने के लिए एक जलती मोमबत्ती को मेज के ऊपर रखते हैं। कांच की चिमनी को मोमबत्ती के ऊपर लकड़ी के दो घुटके की सहायता से इस प्रकार <coughs> रखिए कि वायु की चिमनी में प्रवेश होता है। देखिए ज्वाला को क्या होता है। अब लकड़ी के घुटके हटाकर चिमनी को मेज पर टिका दीजिए। पुनः ज्वाला को देखिए। अंत में एक कांच की स्लेट चिमनी के ऊपर रख दीजिए। आप देखेंगे कि जब चिमनी को वायु नहीं मिलती है तो वह बुझ जाती है। इससे स्पष्ट होता है कि दहन के लिए वायु अति आवश्यक होती है। तो यहाँ पे हमने दहन के लिए अति वायु की उपलब्धता को समझा है। इसी की उपस्थिति में दहन होता है, नहीं तो आग नहीं लग सकती। तो बच्चों, आज हमने एटग्रेड abhyash pustika के अंतर्गत <clears throat> कक्षा_8वी विषय विज्ञान के पाठ दहन एवं ज्वाला को समझा है। उम्मीद है आप सभी प्रश्नों के उत्तर से संतुष्ट होंगे। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे इसके उत्तरों को जान सकें। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, जब तक के लिए मेरा नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।